दोस्तों, आज के इस अध्याय में हम जानेंगे कि किस तरह हम MS Excel में CashBook या Petty Cash Maintain kar sakte hai। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, Excel में हमने यहाँ पर कुछ इस तरह का फॉर्मेट बनाया है। सबसे ऊपर हमने CashBook Petty Cash mention कर दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर कंपनी का नाम भी लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमने अपनी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए कुछ कॉलम्स बनाए हैं, जैसे कि जिस भी डेट में हम अपनी ट्रांजैक्शन करेंगे उस डेट को हम यहाँ मेंशन करेंगे। इसके बाद पर्टिकुलर्स में हमारी जो भी ट्रांजैक्शन होगी उसका नाम यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद जो भी हमारे पास से कैश जाएगा उसकी एंट्री हम यहाँ पर करेंगे, उस अमाउंट को हम यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद कैश इन वाले कॉलम में हमें जो भी कैश रिसीव होगा बॉस या मैनेजर से उस अमाउंट को हम यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद इस कॉलम में जो हमारा बैलेंस है वो निकल के आता रहेगा, यानी जो हमारे पास पैसा रहेगा वो सारा बैलेंस हमारा यहाँ पर निकल के आता रहेगा। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर अपनी वो डेट मेंशन करनी है जिस डेट से हम अपनी Excel में CashBook या Petty Cash Maintain कर रहे हैं। जैसे कि मान के चलिए मैं एक चार दो हज़ार चौबीस से अपना ये Petty Cash Maintain कर रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पर एक चार दो हज़ार चौबीस लिखा। इसके बाद पर्टिकुलर्स में आएंगे और यहाँ पर हम लिखेंगे ओपनिंग बैलेंस। ओपनिंग बैलेंस का मतलब ये होता है कि आपके पास इस डेट में कितना कैश पड़ा हुआ है। तो मान के चलिए हमारे पास एक चार दो हज़ार चौबीस में बीस हज़ार रुपये पड़े हुए हैं और इस डेट से ही हम अपना CashBook या Petty Cash Maintain कर रहे हैं। तो हम बैलेंस वाले सेल में आएंगे और यहाँ पर हम ट्वेंटी थाउजेंड मेंशन कर देंगे। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर हमें अगली डेट मेंशन करनी है जिस भी डेट में हम अपनी ट्रांजैक्शन करने वाले हैं। अब यहाँ पर बीस हज़ार हमारे पास बैलेंस पड़ा हुआ है, तो बीस हज़ार में से जो भी खर्चे होंगे उन सभी खर्चों को हमें यहाँ पर रिकॉर्ड करना है। बाकी जब भी हमारे पास कैश आएगा बॉस या मैनेजर से तो उस एंट्री को भी हम यहाँ पर करेंगे और कैश इन वाले कॉलम में हम उसे रिकॉर्ड करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मैं कुछ खर्चों को रिकॉर्ड कर लेता हूँ। यहाँ पर जो डेट है उसे मेंशन करेंगे, उसके बाद जो भी खर्चे होंगे उसे हम यहाँ पर मेंशन करते जाएंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो भी एक्सपेंसेस हुए हैं उन सभी एक्सपेंसेस को यहाँ पर हमने रिकॉर्ड कर लिया है। इसके बाद मान के चलिए दस चार दो हज़ार चौबीस में ही हमें कैश रिसीव होता है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे कैश रिसीव फ्रॉम बॉस। ठीक है, बॉस भी लिख सकते हैं या मैनेजर लिख सकते हैं या फिर आपको जिससे भी कैश रिसीव हो रहा है उसका नाम आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके बाद कैश इन वाले कॉलम में आएंगे और यहाँ पर हम मेंशन करेंगे जो भी अमाउंट आपको रिसीव हुआ है। मान के चलिए इस बार मुझे तीस हज़ार रिसीव हुआ है बॉस से, तो यहाँ पर हमने तीस हज़ार मेंशन कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने कुछ ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर लिया है। इसके बाद हमें इस डेटा की फॉर्मेटिंग करनी है। तो फॉर्मेटिंग करने के लिए आप चाहें तो मैनुअल तरीका भी अपना सकते हैं, बाकी मैं सजेस्ट करूंगा आप अपने डेटा को एक टेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लीजिए।
टेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करने से आपको फ़ायदा ये होगा कि आपका जो डेटा होगा उसके लिए आप अलग-अलग टाइप के डिज़ाइन अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आपने अपनी सीट में जो भी फार्मूला या फंक्शन लगाया होगा वो भी ऑटोमेटिक अपडेट होता रहेगा। तो इस डेटा को एक टेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करने के लिए आपको सिंपली अपने डेटा में कहीं पर भी क्लिक करना है। इसके बाद आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल और टी बटन एक साथ प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे जो हमारा मेन डेटा है इसकी पूरी रेंज सिलेक्ट हो चुकी है। इसके बाद यहाँ पर क्रिएट टेबल का पॉपअप आपके सामने आएगा। यहाँ पर आपकी रेंज रहेगी, इसे आपको चेंज नहीं करना है। बाकी अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसे चेंज भी कर सकते हैं, बाकी इसे रिमूव भी यहाँ से करना पड़ेगा। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है माई टेबल हैज़ हेडर्स, इस पर आपका टिक लगा होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर जो हमारा डेटा है इसमें हमने हेडिंग्स मेंशन की हुई हैं। अभी हमें सिंपली यहाँ से इसे ओके कर देना है। तो अभी आप देखेंगे एक फॉर्मेटिंग हमारे डेटा में अप्लाई हो चुकी है। अगर आपको इसका स्टाइल चेंज करना है, जैसे ही आप अपने डेटा को टेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करेंगे यहाँ पर टेबल डिज़ाइन का एक अलग से टैब आ जाएगा। यहाँ से आप डिफरेंट टाइप के स्टाइल अपने डेटा के लिए चूज़ कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर मैं देख लेता हूँ, जैसे कि ये वाला जो स्टाइल है ये मुझे पसंद आ रहा है तो मैं सिंपली इस वाले स्टाइल पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर ये स्टाइल अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद दोस्तों मान के चलिए आपको कैश आउट और कैश इन का टोटल नीचे दिखाना है, तो इसके लिए क्या करेंगे आप, आप अपने डेटा में कहीं पर भी क्लिक करेंगे, टेबल डिज़ाइन में आ जाएंगे। यहाँ पर आपको टोटल रो का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आप इस पर टिक लगा देंगे तो यहाँ पर नीचे एक टोटल की रो इंसर्ट हो जाएगी। यहाँ पर आप देखेंगे बैलेंस का टोटल ऑटोमेटिक आ चुका है। अभी हमें कैश इन का टोटल भी नीचे दिखाना है, तो इसके लिए हम इस सेल में आएंगे। यहाँ पर आपको एक ड्रॉप डाउन मिल जाएगा, आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर बहुत सारे फंक्शन आपको मिल जाएंगे। तो हमें सिंपली यहाँ सम ऑप्शन को चूज करना है क्योंकि यहाँ पर हमें कैश इन का टोटल दिखाना है। इसके बाद कैश आउट का भी टोटल हमें यहाँ पर चाहिए, तो इसके लिए हम इस ड्रॉप डाउन आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम सम फंक्शन को चूज कर लेंगे। यहाँ पर कैश आउट का भी टोटल निकल के आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों इन सभी सेल में हमें रनिंग बैलेंस कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो सम फंक्शन लगा है इस फंक्शन को हम यहाँ से रिमूव करते हैं। इसके बाद हम इस सेल में आ जाएंगे, यहाँ पर इज इक्वल टू का साइन लगाएंगे। इसके बाद हम बैलेंस वाला जो सेल है इसे चूज करेंगे, प्लस का साइन यहाँ पर लगाएंगे। इसके बाद कैश इन वाला ये जो सेल है इस सेल को सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद यहाँ पर हम माइनस का साइन लगाएंगे और यहाँ पर कैश आउट वाले इस सेल को सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, सबसे पहले हमने बैलेंस को सिलेक्ट किया है, बैलेंस वाले इस सेल को सिलेक्ट किया। इसके बाद हमने कैश इन को इसमें जोड़ दिया और कैश आउट को घटा दिया। ठीक है, तो ये हमारा फॉर्मूला यहाँ पर बन के आया है। अगर आपने अपने डेटा को टेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट नहीं किया होता तो यहाँ पर कैश इन कैश आउट की जगह आपका जो सेल का रेफरेंस नंबर होता वो यहाँ पर आता। ठीक है, तो अभी यहाँ पर फॉर्मूला कंप्लीट है। हम सिंपली एंटर बटन दबाएंगे तो यहाँ पर पाँच चार दो हज़ार चौबीस को हमारा ये बैलेंस निकल के आ जाएगा। इसी फॉर्मूला को बाकी सभी सेल में पेस्ट करने के लिए आप यहाँ पर डबल क्लिक कर देंगे तो फॉर्मूला बाकी सभी सेल में अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, अब इस डेट में हमारा बैलेंस कितना था, तीस हज़ार पाँच सौ। ठीक है, और इस डेट में पाँच सौ रुपये हमारा बैलेंस था। बाकी यहाँ लास्ट में जो आपका रनिंग बैलेंस निकल के आ रहा है इसे क्रॉस चेक करने के लिए आप चाहें तो यहाँ मैनुअली भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर लिख देते हैं बैलेंस, ठीक है, बैलेंस लिखा। इसके बाद हम इस सेल में आ जाते हैं, यहाँ पर इज इक्वल टू का साइन लगाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर जो ओपनिंग बैलेंस है इस ओपनिंग बैलेंस को हम सिलेक्ट कर लेंगे, प्लस का साइन लगाएंगे। इसके बाद ओपनिंग बैलेंस में हमें क्या जोड़ना होगा, कैश इन। ठीक है, तो इसके लिए हम इस सेल को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद कैश इन में से हमें क्या घटाना होगा, कैश आउट। तो यहाँ पर हम माइनस का साइन लगाएंगे और इसके बाद यहाँ पर हम कैश आउट वाले सेल को सिलेक्ट करेंगे, एंटर बटन दबाएंगे तो यहाँ पर जो हमारा बैलेंस है वो निकल के आ जाएगा। अब इसका फ़ायदा क्या होगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ। मान के चलिए आपको बीच में कोई एंट्री करनी हुई, ठीक है, तो यहाँ पर हम एक नई रो इंसर्ट कर लेते हैं। अब यहाँ सेम डेट में मैं एक एंट्री कर लेता हूँ, जैसे कि कन्वेंस टू रमेश। रमेश को कितना कन्वेंस दिया, 500। इसके बाद हम इस सेल में आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे जो फॉर्मूला है वो ऑटोमेटिक अपडेट नहीं हुआ है। तो ऊपर वाले सेल में जो फॉर्मूला लगा हुआ है इसी फॉर्मूला को हमें नीचे वाले सेल में भी पेस्ट करना है। तो इसके लिए हम कंट्रोल और डी बटन एक साथ प्रेस करेंगे तो ऊपर वाले सेल में जो फॉर्मूला लगा होगा वो नीचे वाले सेल में पेस्ट हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हमारा जो फॉर्मूला है ये तो पेस्ट होके आ गया है, लेकिन अभी भी आप देखेंगे जो लास्ट में हमारा रनिंग बैलेंस आ रहा है और जो बैलेंस हमने मैनुअली कैलकुलेट किया था इसमें 500 का डिफरेंस आ रहा है। तो यहाँ पर मैंने मैनुअली बैलेंस कैलकुलेट करने के लिए आपको इसीलिए बोला था ताकि आप ये पता लगा सकें कि आपका जो रनिंग बैलेंस निकल के आ रहा है वो 100% एक्यूरेट है या नहीं है। तो यहाँ पर जो हमने मैनुअली बैलेंस निकाला था ये तो एक्यूरेट है, लेकिन यहाँ पर जो रनिंग बैलेंस है ये एक्यूरेट नहीं है क्योंकि यहाँ पर कहीं पर फॉर्मूला की गड़बड़ी हो रही है। तो जैसा कि आप देखेंगे 3000 वाले सेल में आपको यहाँ पर ग्रीन कलर का एक आइकन दिखाई दे रहा है। तो ये आइकन यही हमें इंडिकेट कर रहा है कि इस फॉर्म, इस सेल में फॉर्मूला की गड़बड़ी हो सकती है। बाकी मैं यहाँ पर Excel का 365 वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने इस सेल पे क्लिक किया यहाँ पर एक आइकन बन के आ चुका है। अगर मैं इस आइकन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे ऊपर क्या लिख कर आ रहा है, इनकंसिस्टेंट फार्मूला लिख कर आ रहा है। इसका मतलब ये है कि इस सेल में जो फार्मूला लगा हुआ है वो सही नहीं है। तो इसे ठीक करने के लिए आप क्या करेंगे, आप चाहें तो ऊपर वाले सेल में से फार्मूला को कॉपी एंड पेस्ट कर लें। बाकी अगर आप F2 बटन प्रेस करके इस फार्मूला को ओपन करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ये जो हमारा ओपनिंग बैलेंस का सेल है ये ई फाइव दिखाई दे रहा है, जबकि यहाँ पर क्या होना चाहिए, ई सिक्स होना चाहिए। ठीक है, तो इसी वजह से ये फॉर्मूला और हमारी कैलकुलेशन में गड़बड़ी हो रही है। तो इसे ठीक करने के लिए हम क्या करेंगे, हम 3000 वाले सेल में आएंगे और यहाँ पर कंट्रोल और डी बटन एक साथ प्रेस कर देंगे। तो अभी आप देखेंगे लास्ट में जो हमारा रनिंग बैलेंस आ रहा है ये 30,000 आ रहा है और जो हमने मैनुअली बैलेंस कैलकुलेट किया था ये भी 30,000 आ रहा है। यानी अभी जो हमारा ये रनिंग बैलेंस निकल के आ रहा है ये 100% एक्यूरेट है, इसमें किसी भी तरह की गड़बड़ी नहीं है। बाकी फिर भी किसी भी तरह की गड़बड़ी होती है आपके फार्मूला या कैलकुलेशन में, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, आपने सबसे पहले जिस सेल में अपना फार्मूला लगाया था उस सेल में आप आएंगे। जैसे कि यहाँ पर 5000 आपको जो बैलेंस दिखाई दे रहा है इसी सेल में हमने अपना फार्मूला लगाया था, तो इसी फार्मूला को आप क्या करेंगे, बाकी सभी सेल में दोबारा से पेस्ट कर देंगे। ठीक है, डबल क्लिक करेंगे, फार्मूला बाकी सभी सेल में पेस्ट हो जाएगा और आपका जो रनिंग बैलेंस है वो निकल के आ जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ टेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करने का एक और फ़ायदा है कि जैसे हम लास्ट ट्रांजैक्शन पे आ गए हैं, लास्ट सेल पे, अगर हम टैब बटन यहाँ पर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ब्लैंक रो है, ये ऑटोमेटिक इंसर्ट हो चुकी है। दोबारा से टैब बटन प्रेस करते जाएंगे तो यहाँ पर जो ब्लैंक रो है ये इंसर्ट होती जाएंगी। बाकी यहाँ पर जो रिबन है इसे मैं हाइड कर देता हूँ। तो हाइड करने के लिए आप कंट्रोल और एफ वन बटन एक साथ प्रेस करेंगे, जो आपके रिबन होंगे वो शो या हाइड हो जाएंगे। तो कुछ इस तरह से आप माइक्रोसॉफ्ट Excel में CashBook या Petty Cash Maintain कर सकते हैं। अगर आपको video अच्छा लगा तो video को अभी लाइक कर देना, चैनल को SUBSCRIBE कर लेना अगर आप इसी तरह के यूज़फुल वीडियोस देखना पसंद करते हैं। जल्दी मिलेंगे एक और यूज़फुल video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।